दोस्तों आप सबका स्वागत है कमल्स पूड लैब में चहां पर हम बनाते हैं हेल्दी, इजी और टेस्टी रेसिपीज दोस्तों अभी आम का सीजन चल रहा है, तो चलिए आज मैं आपके साथ शेर करती हूँ एक बहुती स्वादिष्ट आम की मिठाई जिसका नाम है मैंगो कलाकंद दोस्तों यह जो कलाकंद है, यह बनने में थोड़ा समय जरूर लगता है, लेकिन बहुती दानेदार और एक दम मुँ में घुल जाने वाला बनकर तयार होता है आप देखी पा रहे होंगे कि इसका जो टेक्शर है बहुती बढ़िया आया है, तो चली देखते हैं इससे कैसे बनाना है तो यहां पर कलाकंद बनाने के लिए मैंने एक लीटर फुल फैट दूद रख दिया है उबलने के लिए जब तक हमारा दूद उबल कर तयार होता है, तब तक यहां पर एक बड़ी साइस की हापुस आम मैंने ले ली है, जिससे छील कर इसकी हम प्यूरी बना कर तयार करेंगे दोस्तों आम की प्यूरी बनाने में हमें पानी या दूद का इस्थमाद नहीं करना है दूद में उबाल आने वाला है और यहांपर मैंने प्यूरी को कप से माप कर बता दिया है आपको करीब 1-2 टेबल स्पून यह कम है एक कप में एक कप प्यूरी आपको लेनी है यहांपर 1 लिटर दूद के साथ तो अब दूद में अच्छा सा उबाल आ गया है इसी स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे हमारी आम की प्यूरी इसमें मैंने दूद या पानी कुछ भी नहीं डाला है सिर्फ आम को पीस कर तैयार कर लिया है और अगर आपकी आम रेशे वाली हो तो इससे आप एक बार जरूर छान कर इसके बाद ही डालें इसमें तो पूरा अच्छी तरह से पल्प इसमें मिला कर हम दूद के साथ इसमें मिक्स कर लेंगे यह देखे यहाँ पर मेरा पूरा पल्प अच्छी तरह से दूद के साथ मिक्स हो गया है लेकिन इस वक्त आप देख पा रहे होंगे कि यहां पर जो दूद का टेक्शर है वो बहुत जादा दानेदार नहीं हुआ है अगर आपकी आम हलकी सी खटी होगी तो ही आपका जो दूद है वो अच्छी तरह से फटेगा वरना कई बार आम से दूद पूरी तरह से फट नहीं पाता है आप देख सकते हैं एक दम हलके हलके दाने पढ़ रहे हैं तो यहां पर और थोड़ा सा दानेदार बनाने के लिए मैं एक चौथाई टी स्पून विनेगर आइट कर रही हूँ अगर आपके पास विनेगर या सिरका ना हो तो आप एक चौथाई टी स्पून विम्बू पर रस आइट कर सकते हैं और अगर आम से ही आपके जो दाने हैं वो अच्छे मोटे-मोटे पढ़ने लग गये हूँ इसी स्टेज पर हम इसमें डालेंगे शक्कर तो एक चौथाई कप मैंने यहां पर शक्कर डाल दी है और साथ में मैं डाल रही हूँ इस तरह से छोड़ने लग गया है तो अब हमारा कलाकंद आल्मोस्ट तैयार है अभी थोड़ी सी नमी इसमें है जिसे हम और सुखाएंगे इसी स्टेज पर हम इसमें डालेंगे इलाइची का पाउडर दोस्तों अगर आप सिर्फ आम का फ्लेवर चाहते हैं तो इलाइची तोड़ रहा है आप देख सकते हैं बिलकुल एक लंप की तरह फॉर्म हो रहा है और यह देखिए इसकी कंसिस्टेंसी भी आपको दिखाती हूँ मैं इस तरह कि जब हो जाए तब आपको गैस को बंद कर देना है हमारे जो कलाकंद है यह बहुत जादा सुखा सुखा भी न जाल दूंगी और इस तरह से टाफ करते हुए और हिलाते हुई अमें इसे लेवल करना है उपर से दबा कर लेवल नहीं करना है स्वाचुला से ही या किसी कटोरी से женों यह दानेदा टेक्षर है वह इंटां करना चाह्यए इसल्ये मैंने इसी तरह से टाप करते वह इसे ले सकते हैं तीन से चार घंटे इसे सेट होने के लिए छोड़ देंगे और यह देखिए दोस्तों हमारा कलाकंद एकदम बढ़िया सेट होकर तयार है तो बटर पेपर डालने की वजह से एकदम आसानी से हमें से निकालकर इस तरह से ले सकते हैं और अब इसके मैं पीसिस कट कर आपको जैसे शेप पसंदो वैसे शेप में आप इसे कट कर सकते हैं रेक्टैंगल स्क्वेर कैसे भी आप कट कर ले और आप देख सकते हैं दोस्तों कि बहुत ही सॉफ्ट हमारा कलाकंद बनकर तयार हुआ है बहुत ही आसानी से कट जाता है यह देखे दोस्तों कलाकंद हम जिनेशा टेक्श्चर में एकदम सॉफ्ट होना चाहिए, मुह में जाते हैं घुल जाए उस तरह का, तो यह वैसा ही बनकर तयार हुआ है, अभी मैं आपको इसका टेक्श्चर भी बताऊंगे, यह देखे, आप देख सकते हैं दोस्तों, कि एकदम मुलायम और एकदम सॉफ् यह देखे, एकदम दानेदार भी बना है, बिल्कुल जैसे मार्केट में मिलता है, वैसे ही दानेदार बना है यह, जो साइड्स में से निकला था, उसे मैंने इस तरह से लड्डू बना कर रख लिया है, तो दोस्तों, अभी आम की सीजन चल रही है, तब तक में आप भी ज